हाय मेरी वाईटी फैमिली, कैसे हैं सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस आज इतनी इजी और टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ कि आप सबको सच में बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। इधर मैंने लिया है दो चम्मच भर के बेसन। देख सकते हैं नॉर्मल बेसन है, भुना भी नहीं है, कच्चा बेसन है। चिली फ्लेक्स डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, अजवाइन क्रश करके डालिएगा, चाट मसाला ऐड कर देंगे, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। देख सकते हैं इस तरह से मसाले बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। कस्तूरी मेथी ना हो तो आप हरी मेथी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल डाल देंगे। इधर मैंने अभी आधी चम्मच तेल लिया है। अच्छे से मिक्स करते हुए तेल का इस्तेमाल करना है। पहले से ही बहुत सारा तेल अगर अपन यूज़ कर लेंगे तो वो जो हम बना रहे हैं वो अच्छे से उसकी कंसिस्टेंसी नहीं बन पाएगी और रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। इसलिए अच्छे से मिक्स करते हुए तेल का इस्तेमाल करें। इस तरह से अच्छे से इसको कर देंगे मिक्स। हल्का सा मैश करते हुए मिक्स करें जिसमें बेसन अच्छी तरह से उसमें लम्स ना बने रहे और मसाला सारा अच्छे से मिक्स हो जाए। देख सकते हैं बिल्कुल थिक सा मिश्रण बन के रेडी हो गया है। इसमें डालेंगे आधी चम्मच क्रश करके लहसुन, क्रश करके अदरक, दोनों आधी आधी चम्मच लिए हैं। हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया आप अपने मन मुताबिक ले सकते हैं। फिर से मिक्स करेंगे। देख सकते हैं ये अब मिश्रण बहुत ज़्यादा थिक हो गया है। तो चलिए आगे छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। तो गेहूं का आटा एकदम गोथा गोथाया जिसके घर में रखा हो, ना रखा हो तो आप गूँथ सकते हैं तुरंत। नॉर्मल जैसे हम रोटियों के लिए बनाते हैं बस वैसे ही उसका छोटा सा पेड़ा लेना है। इसको इस तरह से बेलना है, लंबा साइज का, गोल नहीं बनाना है। अब आप सोच रहे होंगे आखिर बन क्या रहा है, तो गाइस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, आप लोगों को ज़रूर वीडियो पसंद आएगा। देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको इतना लंबा साइज में बना लिया है। ये दो फिंगर होती हैं, उनको एकदम सामने खोल के और दोनों फिंगर से इस तरह से डेप कर लेना है तो अच्छे से निशान बन जाएंगे। जहाँ जहाँ निशान बने हैं उनको उसी तरह से लेके इस तरह से ये ऐसे सुकोड़ देना है, मीन्स समेट देना है। देख सकते हैं आप जो बोल सकते हैं मेरी भाषा में तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अच्छी तरह से इसको ऐसे ज्वाइंट टाइप से कर देना है। तीन खंड बन गए। अब जो तीनों खंडों में जो हमने मिश्रण बना के रखा है ना, उसको अच्छे से लगा देंगे। बहुत ही आराम से लग जाता है गाइस, बिल्कुल परेशानी नहीं होती है। और सच में ये रेसिपी इतनी टेस्टी लगती है कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। जब आपके घर में किसी भी प्रकार की सब्जी ना हो या फिर सब्जी रोटी बनाने का मन ना हो तो आप इस रेसिपी को बना के ज़रूर एंजॉय कर सकते हैं। सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। अच्छी बात यह है गाइस, ये बहुत ही आसानी से बहुत कम मसालों में बन के रेडी हो जाती है। तो ये तीन खंड जो हमने बनाए हैं, सारे खंडों को एक के ऊपर इस तरह से प्रेस करते हुए रख देना है। देख सकते हैं अब ये एक लोई बन गई है। तो इसमें थोड़ी सा आटा डस्ट कर लेंगे इस तरह से और बड़ा सा पराठा बना देंगे, क्योंकि ये हमने लोई मोटी ली है, आप देख सकते हैं।
गोल चौकोर जैसा आपका मन हो वैसे आप बना सकते हैं। ये अच्छे से गोल नहीं हो पाता है, लेकिन फिर भी ये बहुत टेस्टी लगता है गाइस, सच में बहुत ज़्यादा। आप ज़रूर इसको ट्राई करें, बहुत ही आसानी से बन जाता है। बेसन भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना होता। तो देख सकते हैं पराठा बन के रेडी है। आलू के पराठे से ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब इसको हम लोहे के तवा में उलट पुलट करके बिल्कुल क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे गाइस। लेकिन इसको लो फ्लेम में कीजिएगा क्योंकि हमने अंदर इसमें बेसन का इस्तेमाल किया है, बेसन का मसाला बनाया है। तो इस तरह से पराठा बन के बिल्कुल रेडी है। बच्चों के टिफ़िन में, घर में आप एंजॉय कर सकते हैं। आपके घर में कोई मेहमान आए हो तो आप उनको झटपट से बना के बिना किसी झंझट से आप उनको खिला सकते हैं। वो भी सोचेंगे कि आखिर ये बना कैसा है, कौन सा मसाला है। तो इसी तरह से मैंने सारे पीसेस बना के रेडी कर लिए थे, देख सकते हैं आप। लो फ्लेम में कीजिएगा गाइस, बार बार बोल रही हूँ, हाई फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा क्योंकि आपका बेसन अच्छे से पक नहीं पाएगा हाई फ्लेम में। देख सकते हैं इसी तरह से मैंने सारे पीसेस बना के कंप्लीट कर लिए हैं। इसकी एक एक लेयर उभर के आती है, जिस तरह लच्छेदार पराठे होते हैं ना, सेम वैसे ही उसमें लेयर आती है, उसी तरह से सेम इसमें भी आ जाती है। उसकी जितनी मेहनत इसमें नहीं करनी पड़ती है, बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो जाती है। देख सकते हैं कितना टेस्टी दिख रहा है, देखने में मज़ा आ जाता है गाइस। इस तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।